क्वेश्चन नंबर एट देखिए, क्वेश्चन नंबर एट में कह रहा है how how you you would connect four ohm resistors, okay, two four ohm resistor, okay, कितने? टू, टू रजिस्टर दिए, फोर ओम का और फोर ओम का। फर्स्ट रजिस्टर भी फोर ओम का है, सेकंड रजिस्टर भी फोर ओम का है, ठीक है। मैं आपको डायग्राम बना के दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपके पास टू रेजिस्टेंस हैं या टू रजिस्टर हैं, आप कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। ये फोर ओम का है, उसके बाद ये भी क्या आपका बच्चों फोर ओम का है, करेक्ट। कह रहा है इसको कैसे कनेक्ट करोगे, कैसे कंबाइन करोगे कि पार्ट ए आपको टू ओम रिजल्टेंट मिल जाए, यानी कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस टू ओम का मिल जाए, और पार्ट बी में रिजल्टेंट इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आपको कितना चाहिए, एट ओम का चाहिए, ठीक है स्टूडेंट्स। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, देखिए बच्चों फोर और फोर के टू रजिस्टर दिए हुए हैं, आंसर कितना चाहिए आपको, टू, रिजल्टेंट कितना चाहिए, टू। तो आपको मैंने पढ़ाया है कि जब रिजल्टेंट पैरेलल में आता है, पैरेलल में जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होता है वो इंडिविजुअल से लेस होता है, तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना दे रखा है, टू ओम का है, ठीक। टू फोर से भी छोटा है और ये वाले फोर से भी छोटा है, तो इंडिविजुअल से वैल्यू जब लेस आती है तो हम पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, और जब इंडिविजुअल इंडिविजुअल रेजिस्टेंसेस से वैल्यू ज़्यादा आती है इसका मतलब सीरीज में कनेक्ट किया गया, क्योंकि सीरीज में जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होता है वो इंडिविजुअल वैल्यू से ज़्यादा होता है। पार्ट बी में देखिए एट ओम आंसर आ रहा है, अब ये एट फोर से भी छोटा और ये वाले फोर से भी छोटा है, ठीक। तो पार्ट ए में पैरेलल में करना है, पार्ट बी में आपको सीरीज में करना है। चलिए, तो पार्ट ए में हमने क्या किया, दोनों रेजिस्टेंस ले लिए इस तरीके से, ये फोर ओम का है, ठीक, और दूसरा वाला भी आपका फोर ओम का है, इसको हमने कनेक्ट कर दिया कैसे, पैरेलल में। ये वी वोल्ट की कोई बैटरी वैटरी लगी होगी यहाँ पे, ये सब आप दिखा सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। प्लस माइनस, ये हो गई आर वन की वैल्यू और ये हो गई are to की वैल्यू, ठीक। तो यहाँ से आप एक जो मेथड आपने पढ़ा है one upon R is equals to one upon parallel में है ना, one upon R one plus one upon R two, ये आप लगा सकते हो। डायरेक्ट भी अभी मैं आपको करके दिखा दूंगा। So one upon R is equals to one upon R one, R one कितना है, फोर है, सो वन अपॉन फोर और प्लस वन अपॉन फोर, ठीक है। अब बहुत आसान है, यहाँ से one upon R is equals to बच्चों डिनोमिनेटर सेम है, जब भी डिनोमिनेटर सेम होता है तो हम क्या करते हैं, हम इस नंबर को एज इट इज कॉपी कर देते हैं, फोर और फोर को ऐसे ऊपर वाले नंबर को ऐड कर देंगे, वन प्लस वन ऊपर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, यानी कि यहाँ से आ गया one upon R is equals to one upon two, now taking reciprocal on both side, ये हो जाएगा आर अपॉन वन, इधर भी रेसिप्रोकल कर दिया, इधर भी कर दिया, टू अपॉन वन। अब आर अपॉन वन कितना होता है आर, और टू अपॉन वन कितना होता है टू। तो इस तरीके से फोर ओम और फोर ओम को अगर हम कैसे कनेक्ट करेंगे, पैरेलल में, पार्ट ए का आंसर हो गया कि भाई दोनों को हम कैसे कनेक्ट करेंगे पैरेलल में, तो हमको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना मिलेगा, टू ओम। तो हम पार्ट ए में आंसर लिखेंगे, so the four ohm and four ohm are connected in parallel, so we will get the equivalent resistance as two ohm. अब देखो इसी को करने का दूसरा तरीका था, मैंने आपको बताया था कि अगर आप पैरेलल में कनेक्ट करोगे n resistance of having same value, तो आर इक्विवेलेंट कितना आता है, आर बाय एन आता है, ठीक है।
ये फॉर्मूला आपका तभी लगता है बच्चों पैरेलल में जब आपके सेम रेजिस्टेंस हो। चेक कर लो, फोर एंड फोर सेम है, ठीक। तो आर की जगह हम क्या रखते हैं, जो सेम रेजिस्टेंस की वैल्यू देके रखता है फोर, और एन क्या होता है, टोटल नंबर ऑफ रजिस्टर कितने, वन और टू। टू को पैरेलल में कनेक्ट किया गया तो एन की वैल्यू हो गई टू। तो यहाँ से सीधे सीधे आपका आर इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, फोर बाई टू कितना होता है, टू ओम। ऐसे भी आप इसको कर सकते थे। एक और तरीका था जो मैंने आपको बताया कि R equivalent is given by, अगर पैरेलल में टू रजिस्टर्स लगे हुए हैं तो डायरेक्ट फॉर्मूला मैंने आपको बताया R one into R two upon R one plus R two. लेकिन ध्यान रहे ये फॉर्मूला केवल टू रेजिस्टेंस के लिए वैलिड है, बस रख दो आप। आर वन की जगह भी फोर है, आर टू की जगह भी फोर है, फोर इंटू फोर अपॉन में R one plus R two यानी कि फोर प्लस फोर, तो four in four into four कितना हो जाएगा, sixteen upon four plus four eight, eight one ज़ा एट, एट टू ज़ा टू अपॉन वन कितना होता है, टू ओम। ओके, सो इस तरीके से आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी आ गई, टू ओम। ओके स्टूडेंट्स, ये लीजिए। तो ये इतने सारे मेथड थे पार्ट ए को सॉल्व करने के लिए। अब पार्ट बी मैं आपको दिखाता हूँ। पार्ट बी बहुत आसान है बच्चों। हमको कितना चाहिए, एट ओम चाहिए, है ना, एट ओम चाहिए। तो हम क्या करेंगे, फोर ओम और फोर ओम को सीरीज में लगा देंगे। अब बैटरी वगैरह लगा के मैं नहीं दिखा रहा हूँ, ठीक है। सो आर इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, simply R one plus R two. R one कितना है, फोर ओम, और आर टू कितना है, four plus four eight ohm आ गया। एक करने का ये तरीका है। दूसरा करने का तरीका है, अगर आपको N resistor having same value series में कनेक्टेड होते हैं तो मैंने आपको फॉर्मूला बताया N into R. R equivalent क्या होता है, एन इंटू आर, ठीक। एन क्या होता है, नंबर ऑफ रजिस्टर, आर क्या होता है, जो इक्वल वैल्यू दी होती है, रेजिस्टेंस की इक्वल वैल्यू कितनी, four ohm, two four the eight. तो आप एक डिफरेंस देख लीजिएगा यहाँ पर, जब N number of resistor having same value parallel में कनेक्टेड होते हैं तो equivalent resistance R by N, यानी कि आर को एन से डिवाइड करना होता है, जो सेम वैल्यू होती है उसको एन से डिवाइड करना होता है। सेम वैल्यू कितनी, फोर, और एन क्या होता है, नंबर ऑफ रजिस्टर। और जब सीरीज में कनेक्टेड होते हैं, N number of resistors having same value series में कनेक्टेड होते हैं तो फॉर्मूला बनता है एन इंटू आर का, ठीक। एन क्या होता है, नंबर ऑफ रजिस्टर, आर क्या होता है, जो सेम वैल्यू दी होती है, ठीक। तब हम आर को एन से मल्टीप्लाई करते हैं, डिवाइड नहीं करते हैं, ठीक, समझ गए। तो बस यही है। तो पार्ट बी में हमको दोनों को सीरीज में कनेक्ट करना पड़ेगा, नोट कर लीजिए।